Everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे यहाँ पे एक और नए रिक्रूटमेंट के बारे में। और ये जो रिक्रूटमेंट यहाँ पे निकाला गया है ये आपका NCRTC की तरफ से निकाला गया है। NCRTC यहाँ पे क्या होता है, आइए इसके बारे में जान लेते हैं। तो ये यहाँ पे National Capital Region Transport Corporation, जो कि एक जॉइंट वेंचर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और कुछ यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट का पार्टिसिपेशन होता है, तो इन्हीं की तरफ से रिक्रूटमेंट निकाला गया है। तो इसी के बारे में डिटेल में हम बात करेंगे, क्या इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, कैसे आपको अप्लाई करना है, साथ में कितना एग्जामिनेशन फ़ी आपका रखा गया है। तो बने रहिएगा वीडियो को लास्ट तक, आप बिना स्किप किए जरूर देखिएगा। साथ में अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन आप जरूर प्रेस कर लें और साथ में हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी आप जरूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि मैं थोड़ा बिजी होने के चलते वीडियो नहीं डाल पाता हूँ। तो आपको वहाँ से रिक्रूटमेंट है जुड़ी पीडीएफ आपको मिलता रहता है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप जरूर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। तो आइए देख लेते हैं इसके बारे में। तो ये आप देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि ग्यारह नौ दो हज़ार इक्कीस के डेट में यहाँ पर रिलीज़ किया गया है। और इसका इंपॉर्टेंट डेट सबसे पहले देख लीजिए। तो यहाँ पे इसका पंद्रह नौ दो हज़ार इक्कीस से इसका ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है और लास्ट डेट आपको यहाँ पे तीस नौ दो हज़ार इक्कीस रखा गया है, यानी कि तीस तारीख तक आप इसे अप्लाई आप कर सकते हैं। तो आपको ज़्यादा दिन का समय यहाँ पे नहीं है, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसे ज़रूर अप्लाई यहाँ पे कर दीजिए। इसका एग्जामिनेशन डेट आप देख लीजिए, तो इसका लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर में आपका यहाँ पे एग्जाम हो सकता है या फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में आपका एग्जाम यहाँ पे कंडक्ट कराया जा सकता है। बाकी बात करें पोस्ट के बारे में, तो पोस्ट आप देख लीजिए, जो इसमें पोस्ट आपका क्या रहने वाला है। तो पहला जो इसमें पोस्ट निकाला गया आपका मेंटेनेंस एसोसिएट का निकाला गया है मैकेनिकल में। तो मेंटेनेंस एसोसिएट में मैकेनिकल में आपका दो सीट है। इसमें मैक्सिमम एज लिमिट अट्ठाईस साल दिया गया है। इसमें तीन साल का डिप्लोमा आपको मांगा गया है, तीन साल का डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग से है तो आप मेंटेनेंस एसोसिएट में आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी इलेक्ट्रिकल में आप देख लीजिए, तो इलेक्ट्रिकल में तीन साल का इसमें आपको डिप्लोमा मांगा गया है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, तो मेंटेनेंस एसोसिएट में आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें छत्तीस इसमें आपका सीट आपका दिया गया है, यूआर में सत्रह है और साथ में आपको ईडब्ल्यूएस का भी कोटा इसमें दिया गया है, जिसमें तीन वैकेंसी यहाँ पे दिया गया है। उसी तरह से यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स में आप देख लीजिए, तो इलेक्ट्रॉनिक्स में भी तीन साल का डिप्लोमा अगर आप अगर आपके पास है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बाईस इसमें सीट आपका दिया गया है, दो इसमें ईडब्ल्यूएस का है, ग्यारह आपका जनरल का है, पाँच ओबीसी और एससी, तीन और एसटी का लिए एक सीट आपका रखा गया है। उसी तरह से सिविल में आप देख लीजिए, तो सिविल के लिए भी इसमें दो वैकेंसी है, इसमें भी तीन साल का सिविल इंजीनियरिंग से आपके पास डिप्लोमा यहाँ पे होना चाहिए। उसके बाद बात करें यहाँ पे प्रोग्रामिंग एसोसिएट के लिए, तो इसमें आपको चार सीट दिया गया है, तीन यूआर के लिए और एक ओबीसी के लिए है। तीन साल का डिप्लोमा आपके पास कंप्यूटर साइंस से है या आईटी से है, या अगर आप बीसीए किए हैं या बीएससी आईटी है तो आप इसमें अप्लीकेबल हैं, अप्लाई आप कर सकते हैं। टेक्नीशियन इलेक्ट्रीशियन के लिए आप देख लीजिए, जिसमें आईटीआई वाले कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल है। तो टेक्नीशियन इलेक्ट्रीशियन की बात करें तो इसमें 43 आपकी वैकेंसी निकाला गया, जिसमें 19 आपको यूआर के लिए है, तो काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी यहाँ पे निकल के आया है। तो आईटीआई कैंडिडेट भी इसमें एलिजिबल है, आपके पास आईटीआई होना चाहिए, एनसीबीटी या एससीवीटी दोनों चलेगा आपके पास इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से। बाकी इसमें टेक्नीशियन में इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स के बारे में बात करें तो सत्ताईस आपका सीट दिया गया है, इसमें भी आईटीआई आपका एनसीबीटी एससीवीटी से आपके पास होना चाहिए, जो भी ट्रेड से अप्लाई करेंगे, जैसे कि मैं इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स ट्रेड से अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास ये होना चाहिए आईटीआई। उसके बाद बात करें यहाँ पे टेक्नीशियन एयर कंडीशनिंग और यहाँ पे रेफ्रिजरेशन से, तो इसमें तीन आपका वैकेंसी है जिसमें आपके पास संबंधित ट्रेड से इसमें भी आईटीआई आपके पास होना चाहिए। बाकी इसमें टेक्नीशियन फिटर के लिए बात करें तो दस आप, आपका अठारह इसमें सीट आपका दिया गया है, दस यूआर के लिए, चार ओबीसी के लिए, एससी के लिए दो, एसटी के लिए एक और ईडब्ल्यूएस के लिए एक दिया गया है। इसमें भी आपके पास आईटीआई होना चाहिए फिटर ट्रेड से। बाकी यहाँ पे एक और इसमें रिक्रूटमेंट आपका निकाला गया है जो कि स्टेशन कंट्रोलर या ट्रेन ऑपरेटर या ट्रैफिक कंट्रोलर के लिए निकाला गया है, जिसमें आपका सिक्सटी सेवन वैकेंसी आपका निकाला गया है, जिसमें तीस यूआर के लिए है, ओबीसी के लिए अठारह, एससी के लिए नौ और एसटी के लिए इसमें चार वैकेंसी आपका दिया गया है। ईडब्ल्यूएस का भी कोटा इसमें दिया गया है जिसमें छः वैकेंसी रखा गया है। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है तो इसके लिए आपको तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए। ये डिप्लोमा आपका यहाँ पे इलेक्ट्रिकल से यहाँ पे होना चाहिए या इलेक्ट्रॉनिक्स से है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, या इसके इक्विवेलेंट आपके पास है तो आप इसमें एलिजिबल हैं। और या आपके पास अगर आप बीएससी फिजिक्स से कंप्लीट किए हैं या केमिस्ट्री से या मैथ से तो भी आप इसमें अप्लाई आप कर सकते हैं स्टेशन कंट्रोलर या ट्रेन ऑपरेटर या ट्रैफिक कंट्रोलर के लिए, जिसमें सिक्सटी सेवन वैकेंसी आपका दिया गया है। जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एक्सपीरियंस वगैरह जो भी कंडीशन है वो आपका यहाँ पे ग्यारह नौ दो हज़ार इक्कीस तक आपका यहाँ पे फुलफिल हो जाना चाहिए। तो इसमें बात आपको बता दिया गया। एक और इंपॉर्टेंट बात दिया गया है कि जो सीरियल नंबर एक से लेकर पाँच और ग्यारह जो पोस्ट है, यानी कि जो आपका एक से लेकर पाँच में आप देख सकते हैं मेंटेनेंस एसोसिएट के लिए, तो एक से लेके पाँच और इसमें एक प्रोग्रामिंग एसोसिएट तक का, और साथ में जो ग्यारह नंबर पोस्ट स्टेशन कंट्रोलर के लिए, तो इसमें यहाँ पे higher qualification in a similar discipline में आल्सो अप्लाई, यानी कि अगर आपका हायर क्वालिफिकेशन भी है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं इन पोस्टों के लिए, एक से लेकर पाँच और ग्यारह नंबर पोस्ट के लिए। बाकी जो पोस्ट आपका सीरियल नंबर छः से लेकर दस के बीच में है, यानी कि छः नंबर आप देख लीजिए यहाँ पर टेक्नीशियन इलेक्ट्रीशियन से लेके और टेक्नीशियन वेल्डर के लिए, यानी कि जो आईटी से संबंधित जो आपका पोस्ट है, तो इसमें यहाँ पे आप जो दिया गया है कि must have ITI qualification होना चाहिए, without which higher qualification will not be considered, यानी कि हायर क्वालिफिकेशन को कंसीडर्ड नहीं किया जाएगा। आपके पास आईटीआई का डिग्री यहाँ पे, आईटीआई का सर्टिफिकेट आपके पास यहाँ पे मस्ट है होना चाहिए। बाकी जो भी एज में रिलैक्सेशन है वो सब चीज़ें आपको यहाँ पे दिया जाएगा। बाकी सिलेक्शन प्रोसेस आप देख लीजिए तो एक से लेकर दस नंबर तक का जो पोस्ट है उसके लिए आपको यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका यहाँ पे लिया जाएगा। उसके बाद मेडिकल वगैरह आपका यहाँ पे होगा। मेडिकल आपका जो इंडियन रेलवे का आपका मेडिकल मैनुअल है उसके अनुसार से उसी के स्टैंडर्ड पे आपका मेडिकल होने वाला है। एक से एक से लेकर दस, यानी कि आप देख लीजिए कि एक से लेकर दस तक आपका जो पोस्ट है, यानी कि जो इसमें डिप्लोमा और साथ में जो आईटीई के लिए है तो उनके लिए यहाँ पे सीबीटी टेस्ट का आयोजन आपका कराया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे बात करें कि जो पोस्ट नंबर ग्यारह है जो कि स्टेशन कंट्रोलर के लिए है, तो इसके लिए सिलेक्शन प्रोसेस आपका यहाँ पे सीबीटी तो आपका होगा ही। उसके बाद आपको साइको टेस्ट होगा और यहाँ पे मेडिकल फिटनेस टेस्ट इसमें आपका होने वाला है। तो इसमें आप साइको टेस्ट आपको इसमें जोड़ा गया है जो पोस्ट नंबर ग्यारह है। बाकी मेडिकल आपका इंडियन रेलवे के जो फॉर्मेट है उसके अनुसार से यहाँ पे आपका होगा।
उसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी बॉन्ड के बारे में बताया गया है, तो सिक्योरिटी बॉन्ड यहाँ पे दो साल के लिए दिया गया है कि मिनिमम आपको यहाँ पे दो साल आपको सर्व करना होगा कंपनी को। तो बाकी अगर आप इसके पहले छोड़ते हैं तो आपको इतना अमाउंट पे करना होगा। जो पोस्ट नंबर एक से लेकर पाँच और ग्यारह के लिए है उसके लिए एक लाख पचास हज़ार है। बाकी छः से लेकर दस नंबर तक का जो पोस्ट है उसके लिए एक लाख यहाँ पे दिया गया है। बाकी जो आपको प्लस ट्रेंडिंग कॉस्ट और जीएसटी वगैरह भी इसमें दिया गया है। तो ये यहाँ पे आपको सिक्योरिटी बॉन्ड है, तो इसे एक बार आप देख लीजिएगा कि आपको इतना इसमें क्राइटेरिया दिया गया है कि इतना आपको सर्व करना होगा दो साल तक, बाकी नहीं तो यहाँ पे आपको सिक्योरिटी बॉन्ड आपको ये पे करना होगा। तो सब चीज़ें पहले इसमें बता दिया गया है। बाकी इसमें सैलरी वगैरह की बात करें तो सैलरी आप यहाँ पे देख लीजिए, जो मेंटेनेंस एसोसिएट और प्रोग्रामिंग एसोसिएट और स्टेशन कंट्रोलर और ट्रैफिक कंट्रोलर के लिए जो पोस्ट है इसमें बत्तीस हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको यहाँ पे पे किया जाएगा पर मंथ। और जो ट्रेन ऑपरेटर के लिए है उसके लिए सैंतीस हज़ार सात सौ पचास रुपये आपको यहाँ पे दिया जाएगा और पर मंथ आपको प्रोवाइड किया जाएगा। और जो टेक्नीशियन के लिए है उसके लिए यहाँ पे जिसमें आई टी आई वाले कैंडिडेट एलिजिबल है उसके लिए तेईस हज़ार आठ सौ पचास रुपये आपको यहाँ पे दिया जाएगा। बाकी जो भी ट्रेनिंग वगैरह है वो सब चीज़ें यहाँ पे कराया जाएगा। जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट है उनको यहाँ पे ऑन द जॉब ट्रेनिंग आपको कराया जाएगा। जो भी ड्यूरेशन होगा वो सब चीज़ें आपको बाद में वहाँ पे बता दिया जाएगा सिलेक्शन होने के बाद। बाकी एग्जामिनेशन फ़ी आप देख लीजिए, तो एप्लीकेशन फ़ी के बारे में आपको पाँच सौ रुपये रखा गया है U R, O B C, E W S, ex serviceman candidates के लिए। बाकी यहाँ पे उसका बाकी जो S C S T category से बिलोंग करते हैं उनके लिए कोई फ़ी यहाँ पे नहीं रखा गया। बाकी फ़ी अगर आप ऑनलाइन पे आप कर सकते हैं तो पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी आप देख लीजिएगा। बाकी एस सी एस टी के लिए यहाँ पे कोई फ़ी यहाँ पे नहीं रखा गया है। बाकी अप्लाई करने का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। NCRTC का ऑफिशियल साइट पर जाके आप इसे अप्लाई आप कर सकते हैं। पूरा स्टेप आपको इसमें बता दिया गया है। उसके पहले आप ये सब जो चीज़ है फ़ोटो वगैरह ये सब आप स्कैन करके रख लीजिएगा। फ़ोटो है, सिग्नेचर है, बाकी जो भी सर्टिफिकेट है, डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए आपको, बाकी <clears throat> क्वालिफाइंग मार्क्स सर्टिफिकेट है, तो ये सब चीज़ें आप पहले से तैयार रख लीजिएगा जो भी फॉर्मेट आपको बताया गया है। बाकी इंपॉर्टेंट यहाँ पर इंस्ट्रक्शन वगैरह यहाँ पे दिया गया, ये सब चाहे तो एक बार आप पढ़ सकते हैं। बाकी जो भी इंपॉर्टेंट डिटेल है मैंने ऊपर आपको बता ही दिया। बाकी यहाँ पे आप देख लीजिए कि जो इंजीनियरिंग डिसिप्लिन के बारे में बताया गया है कि अगर आपने ये कोर्स किया है तो ये सब ये जो ये आपका मैकेनिकल डिसिप्लिन में आएगा, तो आप एक बार आप देख लीजिएगा ये सब चीज़ें से आपने किस में अपना अपना डिप्लोमा वगैरह कंप्लीट आपने किया है। अब ये एक बार देख लेते हैं हम, ये थोड़ा सा एग्जामिनेशन सेंटर के बारे में बात कर लेते हैं। तो एग्जामिनेशन सेंटर जो आपका यहाँ पे जो रहने वाला है वो आपका दिल्ली NCR में यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर आपका हो सकता है। बाकी आपका एडमिट कार्ड आएगा तो वहाँ पे आपको पता चल जाएगा। बाकी यहाँ पे फ़िलहाल जो इसमें बताया गया है कि आपको दिल्ली NCR में आपका एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पे रहने वाला है, तो इसके लिए आपको प्रिपेयर रहना होगा। तो अगर आपको कोई डाउट्स है या क्वेरीज है तो आप इस ईमेल आईडी के जरिए आप संपर्क कर सकते हैं। बाकी आप हमारे कमेंट सेक्शन में जाके आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब देने का यहाँ पे पूरा कोशिश करूँगा। तो यहाँ पे रिक्रूटमेंट था जो कि NCRTC की तरफ से यहाँ पे निकाला गया था। तो कॉन्ट्रेक्चुअल लेवल की ये वैकेंसी है यहाँ पे contract basis की, लेकिन यहाँ पे अच्छा अपॉर्चुनिटी है, आप चाहें तो इसे अप्लाई आप कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Thanks for watching.